गनेशाय नमह, श्री शिवकुरान रुद्र सहिता का पंचम युद्ध खंध भाग अध्याय सत्रह, दंभ की तपस्या और विश्नु द्वारा उसे कुत्र प्राप्ति का वर्दान, शंक्चूट का जन, तप और उसे वर्प्राप्ति, ब्रहमाजी की आग्या से उसका संग सुनाकर सनत कुमार जी ने कहा मूने, आप शंभु का दूसरा चरित्र प्रेमपूर्वक श्रवन करो, उसके सुन्ने मत्र से शिवभाक्ति सुद्रिर हो जाती है, व्यास जी, शंक्चूट नामक एक महावीर दानव था, जो देवों के लिए कंतकर स्वरूप था, उस मा के पुत्र जो महर्शी मरीची थे, उनके पुत्र कश्यप हुए, ये मननशील, धर्मेष्ट, स्रिष्ट इकरता, विद्यासंपन तथा प्रजापती थे दक्षने प्रसन होकर अपनी तेरह कन्याओं का विवाहिन के साथ कर दिया, उनकी संतानों का इतना आधिक विस्ता हुआ कि उसका पत्नियों में एक का नाम दनू था, वह श्रेश्ट सुन्दरी तथा महरुक्वती थी, उस साध्वी का सौभाग्य बढ़ा हुआ था मूने, उस दनू के बहुत से महाबली पुत्र उत्पन हुए, विस्तार भाय से उनके नाम नहीं गिनाय जा रहे हैं, उन उसने शुक्राचार्य को गुरु बनाकर उनसे श्री कृष्ण मंत्र प्राप्त किया और पुष्कर में जाकर घोर तप करना आरंब किया, वहां सुद्रिड आसन लगाकर कृष्ण मंत्र का जब करते हुए उसके एक लाख वर्ष बीट गए, उस तपस्वी के मस्तक से एक जाजवल्यमान तेज निकल कर सर्वत्र व्याप्त हो गया, वह तेज इतना दुसर था कि उससे संपूल देवता, मुनी तथा मनुसंतप्त हो उठे, तब वे इंद्र को अगुआ बनाकर ब्रमा की शर्नापन हुए, वहां उन्होंने संपूल संपतियों के दाता विधाता क प्रनाम करके उनकी स्तुती की और फिर विशेश रूप से व्याकुल होकर अपना सारा वृतांत उनसे कह सुनाया, उनकी बात सुनकर विष्णु को सुनाने के लिए वैकुन्थको चले, वहां पहुँचकर सब लोगोंने त्रिलोकी के अधीश्वर तथा रक्षक परमात् और फिर हाग जोड कर उनकी स्तुती करने लगे। विष्णु ने कहा अमरो, शांत रहो, घबराव मत, भयबीत न हुओ, कोई उलट पलट नहीं होगा, क्योंकि अभी प्रलह का समय नहीं आया है। ये तेज तोक दंभ नामक दानव का है, जो मेरा भक्त है और पुत्र की कामना से तप कर रहा है। मैं उसे वर्दान देकर श ये पुश्कर को चल पड़े, जहां वह दंभ नामक दानव तप कर रहा था। वहां पहुँचकर श्रीहरे ने अपने मंत्र का जब करने वाले भाक्त दंभ को सांत्वना देते हुए मधुरवानी में कहा, वर्मान। तब विष्णु का उपर युक्त वचन सुनकर और उन पुत दीजिए, जो आपका भक्त था महानवल पराक्रम से संपन्न हो। वो त्रिलोकी को जीत ले, परंतु देवता उसे पराजित न कर सके। सनत कुमार जी कहते हैं मूने, दानवराज दंभा के युँ कहने पर श्रीहरे ने उसे वह वर्दे दिया और उस भोर तपसे उस उसकी भाग्यवती पत्नी गर्भवती हो गई, वो अपने तेजसे घर के भीत्री भाग को प्रकाशित करती हुई शोभा पाने लगी। मूने, श्रीकृष्ण के पार्शदों का अग्रणी जो सुदामा नामक गोप था, जिसे राधाजी ने शाप दे दिया था, वही उसक गर्भ में प्रविष्ट हुआ था, तदनंतर समय आने पर साधवी दंग पत्नी ने एक तेजस्वी बालक को जन दिया, तब पिता ने बहुत से मुनीश्वरों को बुला कर उसका विदिपूर्वक जातकर माधी संसकार संपन्न किया, द्विजोतम उस पुत्र के उत्पन ह उने पर बहुत बड़ा उत्सव मनाया गया, फिर शुप देन आने पर पिता ने उस बालका का शंक्चूर्ड ऐसा नामकरन किया, वह अपने पिता के घर में शुक्ल पक्षे के चंद्रमा की भाती बढ़ने लगा, वह अत्यम तेजस्वी था, अतह उसने बच्पन में ही सा जाकर ब्रमाजी को प्रसंद करने के लिए भक्ति पूर्वत तपस्या करने लगा, उस समय वह एका ग्रमन हो अपनी इंद्रियों को काबु में करकि गुरुपदिष्ट ब्रह्मिद्या का जब करता रहा, यो कुशकर में तपस्या करते हुए दानवराज शंक्चूट को व मानते हुए कहा भगवन, में देवताओं के लिए अजय हो जाऊं। तब ब्रमाजी परम प्रसंद होकर बोले, तथास्तु ऐसा ही होगा, फिर उन्होंने शंक्चूट को वह दिव्य श्री क्रिश्न को वच प्रदान किया, जो जगत के संपूर्ल मंगलों का भी मंगल और स तरवत्र विजय प्रदान करने वाला है, तदनंतर ब्रमाजी ने उसे आज्या दीकी, तुम बदरीविन को जाओ, वही धर्मदवच की कन्या तुलसी सकाम वहावसे तपस्या कर रही है, तुम उसके साथ विवाह कर लो, सामने ही तुरंत अंतरधान हो गए तब-तब, के थे और मुक पर प्रसन्नता खेल रही थी, पुशकर में ही उस जगत के मंगलों के भी मंगलस्वरूत कफच को गले में बाध लिया और ब्रमा के आज्यानुसार वह ततकाल ही बदरिकाश्रम को चल पड़ा, वहाँ दानव शंक्चूद सहसा उस थान पर जा पहुँचा जहां धर्मद्विच की पुत्री तुलसी तप कर रही थी, सुन्द्री तुलसी का रूप अत्यंत कमनिय और मनोहर था, वह उत्तम शीव से संपन्न थी, उस सती को देखकर शंक्चूद उसके समीपी थहर गया और मधुरवानी में उससे बोला, शंक्चू ने कहा सुन्द् में तप कर रही हूँ, आप कौन हैं, सुक्पूर्वक अपने अभीष्ट स्थान को चले जाए, क्योंकि नारीजाती ब्रम्हा आदे को भी मोहमें डाल देने वाली होती है, यह विश्वतुल्य, निंद्निय, दोश हुत्पन करने वाली, मयारुपिनी तथा विचारशीरो को भी श्रिंखला के समान जकर लेने वाली होती है, सनत कुमार जी कहते हैं महर्शे, तुलसी जब इस प्रकार रसभरी बाते कहकर चुक हो गई, तब उसे मुसकराती देखकर शंक्चूर ने भी कहना आरंभ किया, शंक्चूर बोला देवी, तुमने जो बात कही है, वह सार है कि जैसे मैं पापबुधी कामी नहीं हूँ, उसी प्रकार तुम भी कामपराधीना नहीं हो, फिर भी इस समय मैं ब्रमा जी की आग्या से तुम्हारे सभी पाया हूँ और गांधर्व विवाह की विदि से तुम ही ग्रहन करूंगा, भध्रे, क्या तुम मुझे नहीं जा इस समय मैं रादिकाजी की शापसे दानवराज शंक्चूड होकर उत्पन हुआ हूँ, ये सारी बाते मुझे ग्यात हैं क्योंकि श्री कृष्ण के प्रभाव से मुझे अपने पूर्व जन्म का स्मरन बना हुआ है, सनत कुमार जी कहते हैं मूने, तुलसी के समक्षियों क कर शंक्चूड चुप हो गया, जब दानवराज ने आदर पूर्वक्त तुलसी से ऐसा और मुसक्रा कर कहने लगी, तुलसी बोली भद्र पुरुष, आज आपने अपने साथ्व एक विचार से मुझे पराजित कर दिया है, जो पुरुष स्त्री द्वारा परास्त न हो सक कि वह संसार में धन्यवाद का पात्र है, क्योंकि जिसे स्त्री जीत लेती है, वह पुरुष सदाचारी होते भी सदा अपावन बना, रहता है, देवता, पितर और समस्त मानव उसकी निंदा करते हैं, जन्ना शौच तथा मर्ना शौच में ब्राहमन दस दिनों में, शत्रि उसके पितर उसके द्वारा दिये गए पिंग तरपनादे को इच्छा पूर्वग ग्रहन नहीं करते तथा देवता भी उसके द्वारा अर्पित किये गए पुष्पलादे को स्वीकार नहीं करते, जिसका मन स्त्रियो द्वारा आहत हो जाता है, उसकी ज्यान, उत्तम तप जब, हूम, पूजन, विद्या और दान से क्या लाग? अर्थात उसके ये सभी निश्वल हो जाते हैं. मैंने आपके विद्या, प्रभाव और ज्यान की जानकारी के लिए ही आपकी परीक्षा ली है, क्योंकि कामिनी को चाहिए कि वो अपने मनोनीत कांत की परीक्षा करके ही उसे पतिरूप से वरंग करे. सनत कुमार जी कहते हैं व्यास जी, जिस समय तुलसी योँ वारतालाब कर रही थी, उसी समय स्रिष्टिकर्टा ब्रह्मा वहाँ आ पहुँझे और इस प्रकार कहने लगे. ब्रह्मार जी ने कहा शल्वचूड, तुम इसके साथ क्या पुने के साथ समागम गुनकारी ही होगा. फिर तुलसी की ओर लक्ष करके बोले सती साधवी तुलसी, तू ऐसे गुनवान कान तकी क्या परीक्षा ले रही है? ये तो देवताओं, असुरों तथा दानवों का मान मर्दन करने वाला है. सुन्दरी, तू इसके साथ संपू इस प्रकार आशिर्वाद देकर ब्रमा अपने धाम को चले गए. तब दानव शंक्चु ने गांधर्व विवाह की विदि से तुलसी का पाने ग्रहन किया. यो तुलसी के साथ विवाह करके वह अपने पिता के स्थान को चला गया और मनोरम भवन में उस रमनी की साथ विह करने लगा. इती श्री शिव कुरान के रुद्व सहिता का पंचम युद्ध खन भाग अध्याय सत्रह कथा समाप्त. हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे क्रिश्न हरे क्रिश्न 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 हरे हरे, ओन नम शिवाई, ओन नमा शिवाई, ओन नमा शिवाई, ओन माश शिवाए